हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं आपकी तैयारी अच्छे से चल रही होगी, आप जम के पढ़ाई कर रहे होंगे। आज हम फिर एक नई क्लास के साथ उपस्थित हैं और आज की क्लास हमारी अनुपात समानुपात की होगी और ये अनुपात समानुपात की पहली वीडियो है। बहुत ध्यान से देखिएगा, आज की वीडियो में बिल्कुल बेसिक्स की बात करेंगे। अनुपात निकालना हम केवल सीखेंगे, अनुपात निकालना सीखने के बाद तभी हम सवाल पे जा सकते हैं दोस्तों। तो बहुत ही गौर से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपकी वीडियो होगी और साथ ही साथ आज आपको सवाल भी मिलेंगे और कई सवाल मिलेंगे और उसको ध्यान से देखते रहिए। उन सवालों का आंसर भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिए। बहुत मस्ती के साथ पढ़िए, बहुत ही आनंद आने वाला है आज की वीडियो में दोस्तों। आइए जरा देखते हैं अनुपात समानुपात। अनुपात समानुपात का मतलब दोस्तों जो होता है, अनुपात का मतलब होता है, अनुपात जो हमारा होता है, जो चैप्टर अनुपात हम पढ़ते हैं, अनुपात अक्सर दो बराबर अनुपात वाली चीज़ों का होता है। जैसे सपोज कर दिए कि आपके पास पचास रुपये हैं, आपके पास कितने हैं, पचास रुपये हैं, और कोई आपका फ्रेंड है उसके बाद मान लीजिए पचहत्तर रुपये हैं। कितने हैं, पचहत्तर रुपये हैं, और आप चाहते हैं कि आपके दोस्त और आपके रुपये में कितने का अनुपात है, तो जिसका आप अनुपात चाहते हैं कि आप में तो आपका पचास है, आपके दोस्त का पचहत्तर है, दोनों चूँकि राशि किस में है, रुपये में होनी चाहिए। दोनों राशि रुपये में होगी तभी निकाल पाएंगे दोस्तों। ये नहीं कि ये केजी में हो और ये रुपये में हो, आपका वजन दिया हो और इसके पैसे से अनुपात निकालें, ऐसा कुछ नहीं होता। जब भी कभी अनुपात निकाला जाता है तो समान राशियों का अनुपात निकाला जाता है, इस बात को बहुत ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर काट देंगे पच्चीस दूना पचास और पच्चीस तीन पचहत्तर, ये हो जाएगा कि आपके पैसे और आपके दोस्त के जो रुपये थे उसमें दो संबंधित तीन का अनुपात है। तो अनुपात का ऐसी ही चीज़ों पर उपयोग किया जाता है दोस्तों, और आपकी एग्जाम में तो बहुत ही आसान क्वेश्चन आया करते हैं, इसीलिए आप देखिए ज़रा वीडियो को देखने के बाद हम आपकी एग्जाम के क्वेश्चन भी जब लाएंगे तो आप देखेंगे कितने आराम से उसको कर ले रहे हैं। आपकी एग्जाम में कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि ए और बी का अनुपात दो संबंधे तीन हो, बी और सी का अनुपात पाँच संबंधे चार हो, सी और डी का अनुपात तीन संबंधे सात हो, डी और ई का अनुपात छः संबंधे ग्यारह हो, ऐसे ढेर सारे दे सकते हैं, या केवल ए और बी, बी और सी का दे करके आपसे करे क्या इसमें, आपसे पहला और अंतिम का अनुपात पूछे, ए और ई का, ध्यान दीजिएगा, पहला ए था और लास्ट वाला क्या है, ई है। अगर पहला और ई का अनुपात पूछे, बहुत सारा अनुपात दे करके आपको पहला और लास्ट का अनुपात पूछे तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, पहला और लास्ट के अनुपात के लिए आपको सारे मानों का क्या कर देना है, सारे मानों का मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे यहाँ पे दो अनुपात तीन था तो दो बटा तीन, यहाँ पे पाँच है, बी और सी में पाँच का था तो पाँच बटा चार हो जाएगा, यहाँ पे सी और डी में तीन का था तो तीन बटे यहाँ पे सात हो जाएगा, और सी और डी में, डी और ई में आप देख रहे हैं छः ग्यारह का तो छः बटा क्या हो जाएगा ग्यारह। जो कट रहे होंगे दोस्तों काट देना, तो यहाँ पे तीन से तीन कट रहा है, दो एक कम दो, दो दूना के चार होता है, फिर दो एक कम दो, दो तिहाई छः। अब नहीं लग रहा है कि कोई कट रहा है, नहीं कट रहा है तो कोई बात नहीं दोस्तों। तीन पचे कितना हो जाएगा पंद्रह, तीन पचे कितना हो जाएगा पंद्रह और ग्यारह सत्ते कितना हो जाएगा सतहत्तर। तो पंद्रह संबंधी सतहत्तर ए और ई का क्या आ जाएगा, अनुपात आ जाएगा। ठीक है, पंद्रह बटा सतहत्तर या पंद्रह संबंधी सतहत्तर किसका आ जाएगा, ए और ई का दोस्तों क्या आ जाएगा अनुपात। आप जान पाए क्या था, दो बटे तीन पहला अनुपात था, दूसरा था आपका पाँच बटे चार, तीसरा था तीन बटे सात और चौथा था छः बटे ग्यारह। आपने तीन को तीन से उड़ा दिया, दो एक कम दो और दो से चार को काट दिया, दो बार में दो से छः को काट दिया, तीन बार में ऊपर तीन और पाँच बचे हैं तो तीन पचे पंद्रह लिख दिया, नीचे सात और ग्यारह बचे हैं तो ग्यारह सतहत्तर हो गया। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। ऐसा ढेर सारे क्वेश्चन आपके सामने आ सकते हैं कि कई अनुपात दे करके पहला और अंतिम का अनुपात पूछेगा तो बस सबका आप क्या कर दीजिएगा, मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। और ये अनुपात एक सीरियल में होना चाहिए। मान लीजिए यहाँ पे ए और बी का अनुपात दो संबंध तीन दे दे कि सी और बी का अनुपात, तो आप इसको बी और सी बना लीजिए। जैसे कहीं अनुपात आपका आ गया कि ए अनुपात बी बराबर है चार अनुपात तीन, तो आप इसको लिख सकते हैं कि बी अनुपात ए बराबर तीन अनुपात चार भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अनुपातों को पलटा जा सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये बात आप समझ पाएंगे कि कहीं आपके क्वेश्चन में पलट के दे दे कि सी संबंध बी बराबर पाँच संबंधे चार, डी संबंधे सी बराबर तीन संबंधे सात, तो उसको सीरियल वाइज लगा लीजिए कि ए और बी, बी और सी, सी और डी और डी और ई का अनुपात, और पहला और अंतिम का पूछ दे तो बिल्कुल आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। मैंने हर प्रकार के केवल एक क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर लिया है, हर प्रकार का एक क्वेश्चन, जितने आपके क्वेश्चन दिख रहे हैं उतने टाइप के क्वेश्चन ये हो जाएंगे। जैसे दूसरे क्वेश्चन को देखेंगे ध्यान से, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है तीन संबंधे चार, एक अनुपात दिया है तीन संबंधे चार, दूसरा दिया है पाँच संबंधे छः और तीसरा दिया है बारह संबंधे सात और यहाँ पे चौथा चार संबंधे पाँच। क्या कह रहा है कि मिश्रित, मिश्रित या क्या कह रहा है संयोगा, दोनों शब्द एक ही हैं। ध्यान दीजिएगा, शब्द परीक्षा में आ जाएंगे तो आप फंस जाएंगे दोस्तों, क्योंकि ये शब्द आप पहले देखे नहीं हैं और देखे नहीं हैं तो फंस जाएंगे। मिश्रित पूछे या संयोगा पूछे, बात एक ही है और ये दोनों बात ऊपर वाली ही बात है कि अनुपात में लिखिए। ऊपर वाली बात का मतलब जो ऊपर अभी आपने किया है, ऐसे ढेर सारे अनुपात देखिए आपको मिश्रित या संयोगा का मतलब होता है सबको मिला के आपसे पूछ रहा है, तो कुछ नहीं करना है, केवल इनका आपस में क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए और आपका मिश्रित या संयोगा अनुपात उसी को कहते हैं जो इसका आंसर आएगा। पाँच से पाँच काटेंगे आप, छः दूना के बारह भी काट देंगे आप, चार से चार काट देंगे आप। यहाँ पर देख रहे हैं तीन दूना के छः और नीचे आ रहा है सात। आंसर क्या पाएंगे दोस्तों, छः ratio आप आ जाएंगे सात, छः ratio क्या पा जाएंगे, ये आपका सात हो जाएगा दूसरे वाले का आंसर जिसमें पूछा है मिश्रित या संयोगानुपात। दोस्तों आपके पास आएगा क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन कहता है तीन चार पाँच का विलोमा अनुपात बताइए। देखिए दोस्तों बहुत प्यार से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ये कि तीन चार और पाँच का विलोमा अनुपात आपसे पूछ रहा है। इसका क्या पूछ रहा है, का विलोमा अनुपात। गौर करिएगा, क्या विलोमा अनुपात पूछा है।
विलोमा अनुपात का मतलब क्या होता है, जो अनुपात दिया गया है इसका इन्वर्स कर देंगे, मतलब एक बटा तीन, मतलब एक बटा चार, मतलब एक बटा पाँच पूछ रहा है। तो आप क्या करते हैं कि तीन चार पाँच का एलसीएम लेते हैं। क्या लेते हैं, तीन चार पाँच का एलसीएम दोस्तों लेंगे तो आ जाएगा आपका साठ। तीन चार पाँच का एलसीएम क्या आ जाएगा साठ। अगर तीन से आप मल्टीप्लाई कर दें, तीन से इसमें डिवाइड करें साठ में तो कितना बार जाएगा, बीस बार। तो बीस का ऊपर और बीस का नीचे गुणा करें तो बीस से कम बीस और बीस तिहाई साठ हो जाएगा। फिर दोस्तों यहाँ पे अनुपात आ जाएगा, चार से भाग देंगे तो पंद्रह, पंद्रह का गुणा एक में करेंगे पंद्रह और पंद्रह का गुणा चार में करेंगे तो पंद्रह चौको साठ हो जाएगा। पाँच से भाग देंगे तो बारह बार, बारह का गुणा एक में करेंगे बारह और बारह पच्चे क्या हो जाएगा साठ। नीचे सब में एक ही चीज़ है तो उसको छोड़ देंगे और आंसर आपका आ जाएगा बीस संबंधी पंद्रह संबंधी बारह। बीस संबंधे पंद्रह संबंधे क्या आ जाएगा दोस्तों बारह। तो क्या हम ऐसे परीक्षा में करने वाले हैं ना जी, ऐसे क्यों करेंगे, आइए आसान करते हैं इसको, चुटकियों में लगाते हैं। हाँ अब देखिए तीन संबंधे चार संबंधे पांच का आपसे पूछ रहा है का विलोमा अनुपात। कैसे आसानी से इसको लगा लेते हैं परीक्षाओं में दोस्तों। अगर विलोमा अनुपात की बात आ जाएगा तो ऐसे देखते आंसर देंगे। पहले वाले का निकालने जा रहे हैं तो पहले वाले को ढक लीजिए, चार पच्चे क्या हो जाएगा बीस, चार पच्चे क्या हो जाएगा दोस्तों बीस। दूसरे वाले का निकालने जा रहे हैं तो दूसरे वाले को ढक दीजिए, जो बच गया उनका गुणा कर दीजिए, पाँच तिहाई पंद्रह। और तीसरे वाले का निकालने जा रहे हैं तो तीसरे वाले को ढक लीजिए, जो बच गया चार तिहाई बारह। तो दोस्तों देख पाए आप, अगर इन्वर्स पूछता है किसी का विलोमानुपात तो कितने आराम से आप लगा पाएँ। बेसिक से बताया बिल्कुल आपको कि पलट देंगे उनको, उसके बाद एलसीएम लेकर के ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके, और ये देखिए short tricks आपकी तुरंत आ गई, आंसर आपके सामने है। तो दोस्तों आइए बकिया क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है यदि चार ए बराबर पाँच बी बराबर सात सी तो ए बी सी का मान बताइए। आइए दोस्तों इसको बेसिक से भी समझते हैं और ट्रिक से भी आपको समझाते हैं। चार ए बराबर यहाँ पे दिया है पाँच बी बराबर क्या दिया है सात सी, सबके बराबर दोस्तों हम क्या मान लेते हैं, के मान लें। तो यहाँ से ए की वैल्यू आप क्या पाएंगे दोस्त, के बटा कितना हो जाएगा चार। अगर इससे मैंने भाग दे दूँ, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि चार ए बराबर क्या, के सबके बराबर है चूंकि, तो लिख सकता हूँ यहाँ से आ जाएगा के के रूप में मान के बटा कितना चार, के बटा चार आएगा। इसी प्रकार बी का मान निकालेंगे तो यहाँ से बी का मान कितना आ जाएगा दोस्तों, के बटे पाँच। अगर इसी प्रकार सी बराबर भी निकालें तो आ जाएगा के बटे कितना आ जाएगा दोस्त, सी बटे सात, मतलब के बटे सात आ जाएगा सी का मान। अब आप निकालना चाह रहे थे ए बी सी का अनुपात पूछ रहा है, तो आप कहेंगे ना कि के बटा चार लिख दूं, क्या कहेंगे के बटे पाँच लिख दूं, क्या कहेंगे के बटे सात लिख दूं। अब सब में देख रहे हैं, उस बार नीचे सब में कॉमन था साठ तो गायब किया, इस बार ऊपर सब में के है तो के को गायब कर दीजिए। अब चार पाँच सात का आप एलसीएम लेंगे, क्या लेंगे दोस्तों, एलसीएम लेंगे। तो चार पच्चे बीस सत्ते एक सौ चालीस, एलसीएम क्या आ जाएगा एक सौ चालीस आ जाएगा दोस्तों। एलसीएम क्या आ जाएगा एक सौ चालीस। तो चार से भाग देंगे अगर इसमें तो कितना बार जाएगा, पैंतीस बार जाएगा।
अगर सब ऊपर से के गायब कर दिए तो ऊपर क्या मिलेगा आपको एक, तो पैंतीस एक कम क्या हो जाएगा पैंतीस, और नीचे कितना एक सौ चालीस, क्योंकि पैंतीस से नीचे भी गुणा करेंगे। जब पाँच से भाग देंगे दोस्तों तो कितना बार जाएगा अट्ठाईस बार, तो अट्ठाईस एक कम क्या हो जाएगा अट्ठाईस, और नीचे भी एक सौ चालीस हो जाएगा। सात से भाग इसमें देंगे दोस्तों तो बीस बार जाएगा, और बीस का गुणा एक में करेंगे तो बीस बटा एक सौ क्या हो जाएगा चालीस हो जाएगा। या के रहने भी देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, के तो गायब हो जाएगा अपने आप। नीचे सब में एक सौ चालीस है तो एक सौ चालीस भी गायब कर दिए दोस्तों, और पैंतीस संबंधे अट्ठाईस और संबंधे आपका क्या हो जाएगा बीस, ये आपका आंसर है। तो क्या दोस्तों हम इसको ऐसे लगाएंगे? नहीं जी, चुटकियों में लगाएंगे। आइए कैसे, इसको भी देखिए। चार ए बराबर क्या दिया था दोस्तों पाँच बी बराबर क्या था सात सी, और आपसे पूछा था कि ए बी और क्या सी का अनुपात बताइए। देखिए दोस्तों बस क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, क्या चीज किस में लगाई जा रही है इसको ध्यान देना है, और आंसर तो बहुत आसानी से आ रहा है ना। क्या देखना है, अगर मैं ए का मान निकालने के लिए जा रहा हूं तो ए के कोफिशिएंट को मैं ढक लूंगा और इनका गुणाई कर लूंगा, पाँच सत्ते पैंतीस। बी का तो बी को घट लिया, इनके कोफिशिएंट का ए के जो कोफिशिएंट चार हैं और बी के जो कोफिशिएंट सी के कोफिशिएंट सात हैं, मतलब गुणांक जो है ए का गुणांक चार और इसका सात, चार सत्ते अट्ठाईस का गुणा कर लिया। अब इसका निकालने जा रहा हूँ तो पाँच चौक को क्या हो जाएगा बीस। आप देखिए दोस्तों यही आंसर यहाँ पर भी आ गया ए बी सी। तो क्या इतना बड़ा काम करने की ज़रूरत है? नहीं जी, मैंने बेसिक्स से आपको बताने की कोशिश की कि कभी आप फंस जाएं तो आप इससे भी लगा लें, बाकी आपका आंसर तो आ ही गया। तो क्वेश्चन नंबर पाँच भी हमारे सामने आ चुका है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच को ध्यान से देखेंगे और क्वेश्चन नंबर पाँच बहुत ही आसानी से लगेगा, इसमें तो कुछ भी नहीं करना। ए बटा तीन बराबर हो जाएगा बी बटा आपका पाँच बराबर हो जाएगा सी बटा कितने सात, और ए बी सी का अनुपात चाहिए, सबके बराबर हम क्या मान ले दोस्तों कि सब आपस में बराबर है तो इनके बराबर के मान ले। और यहाँ से देखिए अगर ए बटा तीन बराबर अगर हम के माने थे तो ए बराबर हमको क्या मिलने वाला है, तीन के मिलने वाला है। ए बराबर हमको तीन के मिलने वाला है या नहीं मिलने वाला है? मिलने वाला है। उसी प्रकार बी बराबर हमको क्या मिल जाएगा, पाँच के मिल जाएगा। अगर ए बराबर तीन के बी बराबर पाँच के तो देखिए सी बराबर क्या मिल जा रहा है दोस्तों, सात के। सी बराबर हमको क्या मिल जाएगा, सात के। हमसे पूछा क्या दोस्त कि ए संबंधे बी संबंधे सी का अनुपात बताइए, तो आप लिखेंगे तीन के अनुपाते पाँच के अनुपाते सात के। सब में से के गायब कर दें तो आंसर क्या आ गया, तीन संबंधे पाँच संबंधे सात। क्या आ गया, ए संबंधे बी संबंधे सी का मान आ गया तीन संबंधे पाँच संबंधे सात। तो क्या दोस्तों इतना सोचने की ज़रूरत है? अगर जब भी कोई ऐसा मान आपको मिले, यहाँ पे देखिए इस प्रकार से कि बटे में हो, ऊपर कोई कोफिशिएंट नहीं इनके है, केवल मान बटे में है, तो तुरंत आंसर इसका आप क्या लिख सकते हैं, तीन संबंधे पाँच संबंधे सात। ए का जो अनुपात यही होगा, बी का अनुपात यही होगा, सी का अनुपात यही होगा, और आंसर आपका चुटकी में आ गया दोस्तों। सिक्स में दोस्तों दिया हुआ है दो अनुपात आपको दिया है कि ए अनुपात बी बराबर आपको कितना दिया है, तीन अनुपात सात, और बी अनुपात आपको सी बराबर देकर कह रहा है कि पाँच अनुपात दो, तो आपसे कह रहा है कि ए अनुपात बी अनुपात सी का मान बताइए। देखिए दोस्तों इनको लगाने के कई तरीके आपके पास हो सकते हैं। जैसे ए और बी का अनुपात, तो ए और बी के अनुपात के नीचे लिखिए तीन अनुपात कितना सात, और बी और सी का दिया है तो बी के नीचे लिखिए बी का मान बी और अनुपात कितना दो।
पहला तरीका दोस्तों ये समझ लो, उल्टा यन मेथड। क्या करते हैं, ऐसे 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 मल्टीप्लाई, ये उल्टा यन मेथड हम इसको कहते हैं। और मल्टीप्लाई करके जस्ट इसके नीचे रख दीजिए तो ये हो जाएगा पाँच तिहाई तीन पचे पंद्रह, और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा पाँच सते पैंतीस, और यहाँ पे क्या आ जाएगा सात दूना के चौदह। तो पहला तरीका बहुत आसानी से आप देख पाए कि ए और बी और सी का अनुपात आपका क्या आ गया, पंद्रह संबंधे पैंतीस संबंधे चौदह। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, सब में कुछ कॉमन होता है तो उससे काट देते हैं। जैसे कोई ऐसा नंबर होता है जो तीनों को काटता रहता है तो काट देते हैं। यहाँ पे तो ऐसा कोई नंबर है नहीं कि तीनों को काट रहे, तो नहीं काटेंगे, कोई बात नहीं। अब आ जाइए दोस्तों, अगर इसको हम दूसरे तरीके से आपको बताएं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। जैसे तीन दिया था, सात दिया है, पाँच दिया है, दो दिया है, ये ratio दिया है ना दोस्त, जिसके जिस जिस नंबर के आगे या पीछे खाली है उसी से भर दीजिए। जैसे सात के पीछे खाली है ना एक, तो सात भर दीजिए। पाँच के आगे खाली है ना तो यहाँ पाँच भर दीजिए, अनुपात लगा दीजिए। और अब क्या करिए कि सीधा सीधा मल्टीप्लाई, देखिए पाँच तिहाई पंद्रह, सात पचे पैंतीस, सात दूना के चौदह। क्या देख पाए दोस्तों कि पंद्रह, पैंतीस और चौदह, वही चीज़ फिर आई, ए और बी और सी का अनुपात आया। मज़ा आया, समझ में आया? ठीक है दोस्तों, आइए जरा देख लेते हैं एक और क्वेश्चन, बर्फी कटिंग जिसको हम कहते हैं। सातवां नंबर का क्वेश्चन आपका है। सातवें नंबर के क्वेश्चन की बात कर लें दोस्तों तो ए अनुपाते बी अनुपाते सी अनुपाते डी दिया है, तो ठीक है, एक बर्फी कटिंग से भी इसको कर सकते हैं और इसको इस वाले मेथड से भी लगा सकते हैं। देखिए कैसे, जरा ये मेथड इसमें भी लगा के आपको दिखा दूं। तो ए और बी में क्या देख पा रहे हैं, दो ratio तीन का है। बी और सी में क्या देख पा रहे हैं, पाँच ratio क्या है, सात का है। सी और डी में क्या देख रहे हैं, तीन ratio पाँच का है। तो देखिए सी के नीचे तीन और ratio क्या पाँच। मैंने अभी क्या बोला दोस्तों कि जिसके पीछे जो खाली रहेगा उससे भर देंगे। इसके पीछे पूरा खाली है तो यहाँ पर भी तीन, यहाँ पर भी तीन, अनुपात अपना लगाना है लगा लीजिए। इसके आगे खाली है तो यहाँ पे पाँच भर दिया, इसके पीछे खाली है तो यहाँ पे सात के पीछे खाली है सात भर दिया, तीन के आगे खाली है तो तीन से भर दूंगा मैं इसको, क्या करूंगा भर दूंगा, और ऐसे कर लेंगे और सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर लेंगे। या दोस्तों एक चीज़ का अगर आप ध्यान रखें, देखें क्या कोई ऐसा नंबर है जो इस लाइन में भी है, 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 तो इसको यहीं से गायब करना चाहे तो कर सकते हैं। जैसे एक नंबर आपको मिल रहा होगा, तीन इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, मतलब कहीं पर भी हो, ये नहीं कि सीधे सीधे ही मिल जाए, मतलब तीन एक होना चाहिए। जैसे इसमें दो दो तीन है, लेकिन एक ही तीन गायब करेंगे ना, एक तीन गायब क्यों कर रहे हैं उसको समझने की कोशिश करें। जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तीन इसमें आएगा एक ठो, इसमें करेंगे तो इसमें भी दो तीन आएंगे, तो मान लीजिए एक ठो तीन तो इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी, जो सब में होता है वो कट जाता है। अब तो कोई चीज़ का इसमें दो है, इसमें पाँच है, लेकिन इसमें पाँच है, लेकिन इन सबों में पाँच नहीं मिल रहा, इसलिए अब सीधे सीधे गुणा करेंगे तो आंसर में बाद में आपको काटना नहीं पड़ेगा। पाँच दूना के क्या हो जाएगा दस, यहाँ पे हो जाएगा तीन पचे पंद्रह, यहाँ पे हो जाएगा सात तरीके इक्कीस, यहाँ पे हो जाएगा सात पचे पैंतीस। आप देख पाए होंगे दोस्तों ये आपका आंसर आ गया। मैंने क्या बोला था थोड़ी देर पहले, इसे बर्फी कटिंग से भी लगाते हैं। देखिए कैसे बर्फी कटिंग से लगाएंगे। <clears throat> यहाँ पे पहला अनुपात जो दिया है ऐसे लिख लिया, ठीक इसके नीचे दूसरा अनुपात लिख लेंगे जो दिया है, मतलब बी संबंधे ए संबंधे बी और बी संबंधे सी और सी संबंधे डी वाला इसके नीचे लिख लिया। और आपसे जो पूछ रहा है कि ए बी सी डी का अनुपात, तो देखिए ए बी सी डी का अनुपात पूछ रहा है, मैं सामने लिखने जा रहा हूँ। देखेंगे ध्यान से, पहला काम क्या करते हैं, पहला सीधे सीधे मल्टीप्लाई नीचे कर देते हैं, पहला मल्टीप्लाई करते हैं सीधे सीधे, दूसरा यों यों यहाँ पे आते हैं, यहाँ से आके यहाँ पे आपका ख़त्म हो जाता है, फिर यहाँ से चलते हैं ऐसे ऐसे। तो आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा बर्फ़ी बना है। हाँ, घर पे बनाइए और खाइए, मज़ा लीजिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा आपका बर्फ़ी बन गया ये। हाँ, मौका मिले तो हमें भी खिलाइए, <clears throat> तो मौका मिलेगा नहीं, ठीक है, बहुत दूर है हम। तो यहाँ से मल्टीप्लाई करिएगा, <clears throat> आप खा लेंगे, समझो हम खा लिए, दो पच्चे दस तिहाई कितना हो जाएगा, ये तीस, ये तीस हो गया। अब देखो तीन पच्चे पंद्रह तिहा पैंतालीस, यहाँ पैंतालीस हो गया। अब देखो तीन सते इक्कीस तिहाई तिरसठ, यहाँ तिरसठ हो गया। अब देखो तीन पच्चे पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच हो गया, एक सौ पाँच कितना, एक सौ पाँच। ये दोस्तों देखो सबके सब तीन से कट रहे हैं, तीन दहा में तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, और इसको काट देंगे इक्कीस तिहाई तिरसठ, और इसको काट देंगे पैंतीस तिहाई एक सौ पाँच। देखें यही आंसर यहाँ पर भी आया दोस्तों। तो इस मेथड से करें, इसे बर्फी कटिंग कहते हैं। इसको आप फिलअप करके कर रहे हैं तो इससे कर लीजिए। हाँ दोस्तों, तो ये आपको होमवर्क मैंने दिया है, क्या दिया है, होमवर्क दिया है, ये आपको जवाब देने हैं। ये पांच मैंने बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत सवाल लिए हैं, बहुत ही आसान सवाल हैं, और आज की क्लास आपने अगर ध्यानपूर्वक किया होगा तो सारे सवालों को बिल्कुल आप एक मिनट के अंदर दे लेंगे। क्या लगेगा, एक मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा दोस्तों, पांचों सवाल एक मिनट में आप दे लेंगे, ठीक है। तो देखते हैं कि इसका जवाब कौन सही सही देता है सबसे पहले, ठीक है दोस्तों। तो ध्यान से देखिएगा और आंसर को ध्यान से दीजिएगा, जल्दीबाजी में गलत ना हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।